बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो। दोस्तों, मैं आपको बधाई देना चाहूँगा कि हमारा देश एक ऐसा देश बन गया है जहाँ पर हमारा एक छोटा सा पड़ोसी मुल्क है बांग्लादेश, वो भी हमें अब आँखें दिखा रहा है, एक तरह एक तरह से हमारा मजाक उड़ा रहा है। और ये लेवल, जो ये स्थिति हमने पाई है, ये जो जिस मुकाम पर हम पहुँचे हैं, ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री मोदी जी के कार्यकाल में हमने ये स्थान हासिल किया है। और आप लोग सब भी इस बधाई के पात्र हैं जिन्होंने हमारे माननीय प्रधानमंत्री को दोबारा से प्रधानमंत्री बनाने के लिए अपना वोट दिया। दोस्तों, पाकिस्तान के साथ तो हमारा लड़ाई चलता रहता था। हमारे कुछ राजनेता, कुछ घटिया राजनीति करने वाले नेता लोग वो लड़ाई करते रहते हैं ताकि आम जनता का ध्यान जो उनके ज़रूर ज़रूरत के जो मुद्दे होते हैं उन पर न जाए, बल्कि फालतू के मुद्दों में उनका ध्यान उलझा रहे। पाकिस्तान से तो ये हमारा होता ही था, लेकिन अब बांग्लादेश जो कि 1971 में पूर्वी पाकिस्तान को बांग्लादेश मतलब एक देश बनाया, बांग्लादेश बनाया, आज़ाद करवाया पाकिस्तान से, भारत ने ही शुक्रगुजार होना चाहिए अब भी। हालांकि उस वक्त थे और अब तक भी वो हमारे शुक्रगुजार हैं। और वहाँ के जो विदेश मंत्री हैं वो हमारे शुक्रगुजार पहले भी थे और अब भी है, लेकिन लेकिन वो हमारा मजाक भी उड़ा रहे हैं साथ साथ में, क्योंकि जिस तरह से CAA लागू किया गया है, सीएबी को लागू किया गया है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लागू किया गया है, जो कि अब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 हो गया है। उस एक्ट के बाद पाकिस्तान तो छोड़िए, बांग्लादेश भी हमें नसीहत देने लगा, बल्कि हमारा मजाक उड़ा रहा है। वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि <clears throat> अगर आपके पास लिस्ट है घुसपैठियों की तो वो हमें वापस दीजिए। दोस्तों, याद होगा एक फिल्म आई थी क्रांतिवीर, नाना पाटेकर की, उसमें एक डायलॉग था जो बिल्कुल ख़त्म होने, फिल्म ख़त्म होने के कगार पर जब आ जाती है तो एक नाना पाटेकर को फांसी पर लटकाया जाता है, तो वहाँ पर वो लोगों को देखकर हंसता है। और वहाँ पर बीच में ही एक डायलॉग, हालांकि पहले वो बोलता है कि पहले राजा महाराजाओं की गुलामी की, फिर गुंडों और नेताओं की, अब चंद गद्दार, मतलब ये गुंडे नेताएं, पहले राजा महाराजाओं की, फिर अंग्रेज़ों की, फिर गुंडे ने नेताओं की गुलामी की। तो उसमें एक डायलॉग है कि ये पिस्सू जैसा हमारा पड़ोसी मुल्क आने वाले समय में शायद अपने आप को दुनिया के नक्शे में नहीं देख पाएगा, लेकिन वो एक बात भूल रहा है कि उसके घर में जो रोटी बनती है उसका आटा भी विदेशी चक्की से पिस के आता है। अपने घर में वो एक सुई नहीं बना सकता क्योंकि और हमारे देश को तोड़ने का सपना देखता है, वो ये सपना देख सकता है क्योंकि ये मुर्दों का देश है। हम सोए हुए हैं अपने अधिकारों के प्रति, हम अपने कर्तव्यों के प्रति। कर्तव्य का ये मतलब ये नहीं है कि कोई भी सरकार आए हम उसकी गुलामी करने लग जाएं। सवाल उठाना ज़रूरी है। और CAA का विरोध करना कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं बल्कि नैतिक मुद्दा है, क्योंकि जिस तरह से हमारा संविधान है, संविधान के बिल्कुल खिलाफ है ये। तीन देश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से सताए हुए अल्पसंख्यकों को हम नागरिकता देंगे। <clears throat> तो आपने श्रीलंका को क्यों छोड़ा, बर्मा को क्यों छोड़ा, और भी बहुत से देश है उनको क्यों छोड़ा? क्योंकि कहीं ना कहीं फिर वही बात आती है कि 370 हटने से पूरे देश में कोई रोजगार नहीं बढ़ा, उल्टे जीडीपी हमारी बिल्कुल सबसे निचले स्तर पर चली गई है। इन सब बातों पर चर्चा न करके अब ये चल रहा है कि हम सीएबी को लागू कर दिया, अब एनआरसी लेके आएंगे। एनआरसी को, एनआरसी से निकलेगा क्या, वो आप असम में देख चुके हैं। 19 लाख लोग इससे बाहर हैं, जिनमें हिंदुओं की बहुत बड़ी संख्या है। कुछ बड़े अधिकारी, फौज के बड़े अधिकारी जिन्होंने करगिल की लड़ाई लड़ी है, जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाइयाँ लड़ी है, वो भी अपनी नागरिकता साबित नहीं कर पाए हमारे कानूनों के हिसाब से। तो पहली बात तो ये, इन कानूनों की ज़रूरत क्या है। हाँ, उसी में एक और डायलॉग आता है नाना पाटेकर वाली फिल्म में, क्रांतिवीर में, कि ये हिंदू का खून, ये मुसलमान का खून, के बता किसका खून कौन सा कैसा है। जब बनाने वाले ने फर्क नहीं किया तो हम और कौन, आप कौन होते हैं आपस में इस तरह का भेद करने वाले। <clears throat> तो हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान तो हमें आंखें दिखाता ही था, अब बांग्लादेश भी हमारा मजाक उड़ा रहा है। वहाँ के विदेश मंत्री ने क्या कहा है वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। हाँ, पहले तो उन्होंने कहा कि हमारी भारत से इस विषय पर कोई बात नहीं हुई है कि कौन सा बिल वो लेकर आ रहे हैं। और अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि ये उनका आंतरिक मामला, आंतरिक मामला था तो फिर ये तीन देश क्यों शामिल किए भाई? अब कोई भी कोई भी जुर्म करके आएगा और यहाँ की नागरिकता हासिल कर लेगा। और अगर आपको करना था तो मुसलमानों को क्यों छोड़ा? क्योंकि हमारे देश में बहुत ज़्यादा मुस्लिम संख्या भी है, हमारा एक धर्मनिरपेक्ष देश है, हमारा संविधान धर्मनिरपेक्ष है, तो फिर आपने ये धर्म का आधार क्यों बनाया? आने दो कोई भी। और जैसा आपने कहा था माननीय महोदय, मान्यवर अमित शाह जी, के भारत ऐसा थोड़ी देश है कि किसी को भी बुला लेगा। कौन आया बैठा है? उल्टे हमारे देश से जा रहे हैं दूसरे देशों में। तो यही मैं कह रहा था कि बांग्लादेश भी अब हमें आँखें दिखाने लगा, हमारा मजाक उड़ा रहा है, हंस रहे हैं लोग हम पर। पहले तो बांग्लादेश के विदेश मंत्री जिनका नाम है अब्दुल मोमेन, बांग्लादेश के विदेश मंत्री अब्दुल मोमेन ने कहा कि मिस्टर अमित शाह जी, हमारे यहाँ पर सब धर्मों के एक साथ इकट्ठे रहते हैं, हँसी खुशी रहते हैं, यहाँ पर सब धर्मों में सौहार्द है, तो आप इस तरह की बातें न करें। आप जो बोल रहे हैं वो झूठ बोल रहे हैं कि बांग्लादेश से पीड़ित, बांग्लादेश से प्रताड़ित कोई सिख, कोई जैन, कोई ईसाई, कोई हिंदू भारत में आता है। उल्टे उन्होंने ये कहा है कि भारत से लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश में आते हैं। लोग उनको कहते हैं कि बांग्लादेश में मुफ्त खाना मिलता है। इसके अलावा बांग्लादेश की जो जीडीपी है, बांग्लादेश का जो आर्थिक स्तर है वो हमसे बेहतर है, वो यहाँ पर नौकरियाँ पाने उल्टे हमारे यहाँ पर आते हैं। ये बांग्लादेश के विदेश मंत्री अब्दुल मोमेन ने कहा है। आप देख सकते हैं साइड में जो ये खबर लगी है, इसमें साफ-साफ लिखा गया है कि अब्दुल मोमेन ने कहा है कि भारतीय बेहतर जीवन के लिए बांग्लादेश आ रहे हैं। उन्होंने क्या क्या कहा कि बांग्लादेश के विदेश मंत्री डॉक्टर ए के अब्दुल मोमेन ने कहा कि भारतीय नागरिक बांग्लादेश में अच्छी अर्थव्यवस्था और मुफ्त भोजन, मुफ्त में भोजन के लिए आ रहे हैं। मोमेन ने यह भी कहा है कि दोनों देशों के बीच संबंध बेहतर और मधुर हैं। मैं मोमेन ने कहा कि भारत के लोग बांग्लादेश इसलिए आ रहे हैं क्योंकि हमारी स्थिति बहुत अच्छी है, हमारी अर्थव्यवस्था की स्थिति बहुत मजबूत है। इसका मतलब हमारी अर्थव्यवस्था बहुत कमज़ोर है। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, हमारी अर्थव्यवस्था माइनस में जा रही है। हाशिए के लोगों को यहाँ मुफ्त भोजन मिलता है। मोमेन ने कहा कि जो भारतीय बांग्लादेश में अवैध रूप से रह रहे हैं उन्हें वापस भेजा जाएगा। मतलब जिस राह पर हम चल रहे हैं वो भी हमें ये कह रहा है कि हम भी यहाँ से जो अवैध भारतीय घुसे हुए हैं, घुसपैठिए घुसे हुए हैं, यही अगर कनाडा कर दे तो पंजाब पूरा भर जाएगा, यही अगर ऑस्ट्रेलिया भी कर दे तो पूरा देश, मतलब सभी देश अगर इस तरह के कानून लाने लगे तो क्या होगा? कहाँ गया हमारा वसुधैव कुटुंबकम? और आपको बांग्लादेश या पाकिस्तान के अल्पसंख्यकों का याद है, लेकिन हमारे देश के जो नागरिक श्रीलंका में जिस तरह से प्रताड़ित हो रहे थे उनका तो आपने ख्याल नहीं किया।
इस बिल का, इस कानून का चौतरफा विरोध हो रहा। आगे क्या कहते हैं उन्होंने? उन्होंने कहा कि बांग्लादेश के विदेश मंत्री से पत्रकारों ने सवाल पूछा कि भारतीय बांग्लादेश में घुस रहे हैं। मोमेन ने कहा कि भारतीय इन्हीं वजहों बांग्लादेश के लिए आकर्षित, इन्हीं वजहों से बांग्लादेश के प्रति आकर्षित हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर उनको नौकरी मिलती है, यहाँ पर उनको मुफ्त में भोजन मिलता है और हमारी आर्थिक व्यवस्था अच्छी है। भारतीयों को नौकरियाँ नहीं मिल रही हैं, इसलिए वो बांग्लादेश आ रहे हैं। कुछ बिचौलिए भारत के गरीबों को समझाते हैं कि बांग्लादेश में भारत के गरीबों को मुफ्त भोजन मिलेगा, क्योंकि हमारा देश तो भूखों का देश है, नंगों का देश है, नौकरियाँ नहीं हैं, रोजगार नहीं है, इसलिए आप इस तरह के मुद्दे लेकर आते हैं। 370 हटाने से कोई नौकरियाँ नहीं आई, नोटबंदी करने से कोई काला धन नहीं आया, जीएसटी लगाने, उल्टा अभी जीएसटी की भी खबर आई है कि राज्यों को जो जीएसटी कलेक्शन है राज्यों का वो बहुत कम है। उल्टे राज्य केंद्र सरकार से मांग रहे हैं कि आप हमें पैसे दीजिए काम चलाने के लिए। और दूसरी एक और मज़ेदार बात अब यहाँ पर आई है, पाकिस्तान के हिंदुओं ने ये कहा है कि हम इस बिल का विरोध करते हैं और हमें नहीं आना है भारत में। तो हम क्या कर रहे हैं? यूनिवर्सिटियों में पढ़े लिखे छात्र जब इस एक्ट का विरोध कर रहे हैं तो उन पर लाठियां बरसाए जा रहे हैं, उन पर डंडे बरसाए जा रहे हैं। उल्टे दिल्ली पुलिस बसों को फूक रही है, मोटरसाइकिलों को तोड़ रही है और गाड़ियों को फोड़ रही है, उनको तो कुछ कहा नहीं जाता। वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि पहला पिटना बंद हो जाएगा तब हम आपकी सुनेंगे, मार के बाद क्या पुकार होती है। तो मैं देश के नागरिकों से भी कहना चाहूँगा कि ये जो बिल है, ये जो एक्ट बना है, ये हमारे <clears throat> हमें क्या ज़रूरत है इस तरह के एक्ट की? भाई हमारा ये कागज़ और एनआरसी वगैरह लागू करने की और ये कागज़ लागू करने की हमें क्या ज़रूरत है? क्यों हमारे आधार बनाए गए थे, किस आधार पर वो आधार बनाए गए थे? इसके अलावा बहुत सी ऐसी बातें हैं जो आपको जानना ज़रूरी है कि कैब क्या है। कैब जो कि अब एक्ट हो गया है, CAA हो गया है, तो इस तरह के बातों में न उलझे। और जो ये संविधान विरोधी जो ये एक्ट बनाया गया है, जो हमारे धर्मनिरपेक्ष देश को एक धर्म का देश, एक हिंदू राज्य बनाना चाहते हैं, ये बिल्कुल गलत है। हम किसी धर्म को नहीं मानते तो हमें कहाँ भेजा जाएगा, हमें भी बता दीजिए, कोई ऐसा देश है क्या? तो मेरे देश के वासियों, मेरे देश की सरकारों, मेरे देश के हुक्मरानों, हम इस बिल का विरोध कर रहे हैं, जनता इस बिल का विरोध कर रही है, तो आप इस बिल को लाकर क्या कर रहे हैं? मैं देश के नागरिकों से सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि ये इस तरह के काम करके सिर्फ और सिर्फ जो ज़रूरत के मुद्दे हैं, जो नौकरी है, जो महंगाई है, जो भूखमरी है, जो बेरोज़गारी है, उस तरह के मुद्दों पर चर्चा न हो। हमारी जो अर्थव्यवस्था जो डाउन चली गई है उस पर चर्चा न हो। हमारी जो सरकारी कंपनियां हैं जो बेच दी गई हैं उस पर चर्चा न हो।
इसलिए इस तरह के बेफजूल की बातों में देश को उलझाया जा रहा है। बने रहिए Nishana के साथ। धन्यवाद।